जैहिन दोस्तों बिहर SSC Interlevel Exam के लिए आज किस वीडियो में GKGS से Most Important प्रसनों को कवर करेंगे जो कि साथियों आपके एक्जाम के लिए काफी ज़्यादा Important रहेगा तो साथियों आप सभी सेशन को बिना Skip किए लाश तक पूरा ध्यान पूरवग देखिए और साथियों जो भी चैल पर पहली बार आए हैं आप लोग क्लास टाइमिंग को नौट कर लिजिए ये क्लास आपको रात साड़े 8 बजे लाइब चेट के साथ दिया जाता है तो आप सभी टाइमिंग को जरूर ध्यान रखे तो चले फ्रेंट्स रात के साड़े 8 बज चुके हैं फटा फट से आप सभी लाइब में जुड़ जाईए सभी फ्रेंट्स को गोड एवनिंग गोड एवनिंग तो चले साथियों आज का पहला कोशन देखिए ब्रहमांड में किनी दो निकायों के बीच गुरत्वा कर्शन बल किस पर निर्वर नहीं करता है सभी आप्शन को ध्यान से पढ़िए और सात्यों प्रत्यक स्ट्वेंट को नीचे लाइब चेट में अपना-पना आंसर देना है जिससे आप सभी का प्रोपर तरीकी से रिविजन भी हो सके तो ब्रमान में किनी दो निकायों के बीच जो गुरत्वा कर्शन बल होता है किस पर निर्वर नहीं करता है तो याद रखेगा उनके द्रब्मानों के योग पर निर्वर नहीं करता है बाकि उनके बीच की दूरी उनके द्रब्मानों के गुननफल और गुरत्वे स्थ्रा इंटू M2 बटे क्या होता है आर स्क्वाइर होता है तो बल देख सकते हैं ये गुरुत्य इस्थरंग पर निर्वर करता है द्रमान के गुननफल पर निर्वर करता है और उनके दूरी के वर्ग न दूरी के वर्ग पर भी निर्वर करता है लेकिन उनके द्रमानों के योग प बिल्कुल आपको सोच समझ कर आंसर करना है दवाब की SI काई क्या है तो जैसे कि आप सभी जानते हैं दाब ब्राबर क्या होता है बल बटे छितरफल क्या होता है बल बटे छितरफल अब बल का होता है न्यूटन छितरफल का होता है मेटर स्क्वाइर तो इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, Newton प्रती Meter Square देखे, C option में दिया हुआ है, Newton प्रती वर्ग Meter Meter Square को वर्ग Meter भी कहा जाता है और दाब का और मातरक होता है, साई मातरक Pascal तो option के according चलना है, option में पासकल नहीं दिया हुआ है Newton प्रती वर्ग Meter दिया हुआ है इसी को पास्कल कहा जाता है आगे देखिए इलक्ट्रोन कम्प्यूटर का आविस्कार किस ने किया था बिल्कुल सिलेक्टेट कोस्षिन है ये वही कोस्षिन है जो आपके एक्जाम में पूछ जा सकते है तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा तो साथियोस का सही जवाब है डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग इन्होंने ही इलक्ट्रोन कम्प्यूटर का आविस्कार किया था अगला कोस्षिन दिखिए एक नाविक्या रियक्टर में भारी जल का क्या कार्य है चलिए कोस्षिन नमर चार के लिए आप सभी आंसर बतेए और साथियों जुन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है प्लीज आप से रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए तो भारी जल जिसका सुत्र होता है इसका अनुभार पूछे तो 20 होता है तो एक नाभी के रिक्टर में भारी जल का कार्य क्या होता है तो इसका सही जवाब है नियूट्रोन की गती को कम करना भारी जल यानि हैबी वाटर का काम होता है नाभी के रिक्टर में नियूट्रोन की गती को कम करना भारी जल जो है एक मंदक की रुप में कारी करता है यानि moderator की रुप में कारी करता है भारी जल जाहाज की गती में वृद्धी किस पर आधारित है? चले, question number 5 के लिए answer बताइए और सातो यहाँ से question ध्यान रखना है और भी पूछायाता है इस नाविके रियक्टर में नियंतरक छड़ के रुप में किसका इस्तमाल होता है कैडमियम या फिर बोरोन का छड़का उपयोग किया जाता है नियंतरक छड़के रुप में इसे भी ध्यान रखेगा तो जहाजों की गती में वृद्धी जो है ये आरके मिडिज का सिधान्थ पर अधारी थे तो यहाँ पर पहला उप्शन जो ही बच्चे बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है आरके मिडिज का सिधान्थ जो पानी वाला जहाज होता है उसे की बात की जारी है जल की बुंद से खाली स्थान होकर इंद्रधनुस बनता है चले कुशन नमर 6 के लिए आंसर बताईए जल की बुंदों से खाली स्थान होकर इंद्रधनुस बनता है तो सातियों जलकी बुंदों से प्रकास का प्रतिभिंबन एवं अप्वर्तन होकर इंद्रधन उसका निरमान होता है तो यहां पर C option आपका सही जबाब है प्रकास का प्रतिभिंबन एवं अप्वर्तन नियत चाल से गती करने वाली वस्तू का दूरी समय ग्राप एक होता है चले कुछन नमर साथ के लिए आंसर बताईए नियत चाल से गती करने वाली वस्तू का दूरी समय ग्राप एक होता है तो यहाँ पर कुछन नमर आट के लिए आंसर हो जाएगा सरल रेखा होता है ध्यान रखिएगा डाल्टन का सिधान्त किस पर अधारी थे चलिए कोशन नमर आठ के लिए आंसर बताईए डाल्टन का जो सिधान्त है वो किस पर अधारी थे तो साथ यो डाल्टन का सिधान्त रसानिक सयोजन के नियम पर अधारी थे यहाँ पर पहला option आपका सही जबाब है option के according ही आपको answer करना है तो डाल्टन का सिधान्त जो है रशानिक सयोजन के नियम पर अधारी थे आगे देखिए optical character reader यानि की OCR किसका एक उधारन है तो यहाँ से आपको यह भी रखना है OCR का full form क्या होता है optical character reader और यह एक परकार का क्या है input device है तो देखे B option में दिया हुआ है input device camera की बात करें तो camera पूछा आता है किस परकार का device है तो camera जो है यह भी क्या है input device का उधारन याद रखेगा camera हो गया touch screen, mic हो गया joystick हो गया यह सभी क्या है input device का उधारन है और output device पूछे तो printer, अपने देखा होगा printer, monitor, floppy disk यह सभी क्या है, output device का उधारन है sodium carbonate का रसानिक सुत्र क्या है चले दस के लिए answer बताईए sodium carbonate जिसे धोवन सोडा यह धोने का सोडा भी कहा जाता है तो इसका formula क्या होता है Na2CO3 यह क्या है धोने वाला सोडा और एक होता है NaHCO3 यह क्या है sodium bicarbonate जिसे खाने वाला सोडा भी कहा जाता है ether और benzen प्रिथक किये जा सकते हैं चले 11 के लिए answer बताईए एक एक question exam के लिए important है इसलिए एक भी question को आपको skip नहीं करना है तो वो साथियो ether और benzen प्रिथक किया जा सकता है तो आसवन विधी दुआरा यहाँ पर B option आपका सही जबाब है आसवन विधी यूरिया का द्रब्मान क्या है यूरिया का दिके formula लिखा हुआ इसे भी ध्यान रखेगा NH2 CO NH2 यह क्या है यूरिया का यह यूरिया का सुत्र है तो यहाँ पर इसका answer direct याद रख लीजे यूरिया का जो द्रब्मान संक्या है यह 60 होता है कितना होता है 60 होता है सौर उर्जा किसके द्वारा उत्पन होता है चलिए आंसर बताईए फड़ाफट से सौर उर्जा किसके द्वारा उत्पन होता है तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा सौर उर्जा जो है जान रखना है ये सल्यन पर क्रिया द्वारा उत्पन होता है यानि कि सूर जो है जिसे सौर उर्जा निकलता है ये नाविकिया सल्यन के सिदान्त पर काम करता है और साथ यहाँ पर ध्यान दिजे अगर आप लोग यहाँ पर निकालना चाहते है द्रभमान संख्या कैसे निकाला जाता है तोला साब को बता देते हैं देखिए एन एच टू सी ओ फिर क्या है एन एच टू तो एन क्या है नैट्रोजन है इसका प्रमानु करमांग साथ होता है तो प्रमानु भार हो जाएगा 14 ठीक है यह होगी आपका 14 प होता है तो यहां लिग देंगे 12 फिर प्रस oxygen का कितना होता है प्रमानू कर्मा 6 तो प्रमानू 2 कितना हो जाएगा 16 कि उसी प्रकार फिर एन का यहां पर 14 हो जाएगा और hydrogen 2 है तो यहाँ पर हो जाएगा 2 अब इन सभी को add कर दिए यह आपका आजाएगा 60 जो कि C option में दिया गया है आगे दिखें मानब शरीर की कोशिकाओं में पाए जाते ही चले question number 14 के लिए answer बताईए और साथी आप लोग daily class को टेंड कीजिए अब प्रियास करेंगे अब यहार SSE के लिए daily class लेने का timing ध्यान रखना है रात साड़े 8 बजे से पीडियेप आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगा टेलिग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे description box में दिया हुआ है तो simple सा question है यहाँ पर answer होगा D यकरित कारे करता है चले 15 के लिए answer बताईए यकरित कारे करता है तो यकरित जो है पाचन का कारे करता है यहाँ पर D option में दिया हुआ है पाचन भोजन यानि कि खाज पदार्थ के संबंद में इन में से कौन सा कथन असत्ते है तो दीके यहाँ रसानिक क्रियाई देता है सही है यह एक जैविक पदार्थ है यह भी सही है यह हमें उर्जा परदान करता है यह भी सही है यह option में दिया है यह एक अजैविक पदार्थ है जो की गलत है भोजन जो है यह जैविक पदार्थ है ना कि अज़ेविक पदार्थ तो पहला अप्शन या पर गलत है जठर ग्रंथिया द्वारा स्रावित हाइड्रो क्लोरिक अमल जिसका फॉर्मूला होता है तो खालिय स्थान एंजाइम की क्रिया को असान कर देता है यानि हड्रो क्लोरिक अमल जो है जो जठर गंतियों दोरा स्रावित होता है किस एंजाइम की क्रिया को असान कर देता है सही जवाब है पेपसिन एंजाइम की क्रिया को क्या करता है असान कर देता है काच को गहरा निला रंग किस से मिलता है और देखे अगर आपको किसी भी प्रस्ण में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप लोग तुरंत कमेंट करके पूछ सकते हैं आपके कमेंट कर रिपलाई 100% आपको मिलेगा तो सात्यों काच को गहरा निला रंग किसे मिलता है तो यहाँ पर इसका सही जबाब है कोबाल्ट ओक्साइड से मिजोरम की सीमा भारत के अन्य कितने राज्यों से मिलती है तो जब आप लोग इंडिया मैप को देखेंगे तो मिजोरम की सीमा जो है भारत के टोटल तीन राज्यों से मिलती है कौन-कौन से राजे है तिरपूरा असम एवं मनिपूर किसे संसोधन अदेनियम द्वारा लोग सभा तथा विधान सभाओं की अवधी पांच वर्ष के स्थान पर छे वर्ष किया गया था तो यहां पर इसका आंसर क्या हो जाएगा बी आप्शन 42 संसोधन देखे 42 संसोधन 1976 में हुआ था इसके तहट क्या किया गया था तो लोग सभा तथा विधान सभाओं की जो अवधी है पांच वर्ष से बढ़ा कर छे वर्ष किया गया था फिर से संसोधन होता है 44 और यह संसोधन हुआ था 1978 में और इस संसोधन के द्वारा लोग सभा तथा विधान सभाओं की अवधी जो है पुना छे वर्ष से घटा कर पांच वर्ष किया गया था तो पहले जो है 42 संसोदन के ताथ लोकसभा और विधान सभा की अबदी पास से बढ़ा कर 6 वर्स किया गया फिर 1978 में एक 44 संसोदन होता है जिसके ताथ पुना लोकसभा और विधान सभाओं की अबदी जो है वो क्या कर दिया गया था तो यहाँ पे 6 वर्स से घटा कर 5 वर्स कर दिया गया तो यहाँ पे पूछा गया है 5 वर्स के अस्थान पर 6 वर्स तो आंसर हो जाएगा 42 लेकिन अगर आपसे पूछे चे वर्स के अस्थान पर 5 वर्स कब किया गया था तो यह 44 वा उनिस सो 78 में तो फिलाल आंसर कौन सा हो जाएगा यहाँ पर बी ओप्शन बिहर में सरवपर्थम किस विष्विध्याले की अस्थापना हुई थी तो बिहार में सबसे पहले अस्थापना होती है यहां पर पहला अप्शन अपका सई जबाभ है और इसके अस्थापना कब हुआ था तो 1927 में याद रखेगा और भारत में सबसे पहले पूछे किस विश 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 व of Islamic Conference यानि OIC इसका मुख्याले कहाँ पर अवस्थी थे तो साथ यो इसका जो headquarter है ये कहाँ पर है तो इसका सही जबाब हो जाएगा option B जिद्दा में इस्थी थे इस तरह से होगा जिद्दा में इसका headquarter इस्थी थे NATO का headquarter पूछे कहाँ पर है NATO तो NATO का headquarter है Brussels में कहाँ पर है Brussels में सू नहर किसको जोड़ती है तो साथ यो सू नहर की बात करें तो ये सुप्रियर जील एबम हिरोम को जोड़ती है जो कि D option में दिया गया है सुप्रियर और हिरोम को और सू नहर कहाँ पर है तो ये USA में स्थित है यानि अमेरिका में स्थित है सू नहर अगला question दिखिए रिजर बैंक अप इंडिया के प्रथम भारतिय गवर्नर कौन थे तो साथ ये आप ये प्रथम पूछा गया है और भारतिय गवर्नर पूछा गया है तो आंसर हो जागा CD देशमुक लेकिन अगर आपसे पूछा याता RBI का परथम गवर्नर कौन था तो आपका आंसर होता Osborne Smith लेकिन याप भारतिय पूछा गया है इसलिए आंसर होगा CD देशमुक वर्तमान में RBI के गवर्नर कौन है तो सक्तिकांत दास है कौन है सक्तिकांत दास और 35 नमर के RBI के ये गवर्नर है भारत का राजनिती युगमन याने इंटीग्रेशन किस बुद्धी जीवी का कमाल है सही जवाब है सरदार वल्लब भाई पतेल सरदार वल्लब भाई पतेल का जन्म गुजरात में हुआ था और इन्होंने ही 1928 में बारदूली सत्यागर का नेत्रितु किया था इनको ही भारत का बिसमार का जाता है और इने ही लोपुरूस के नाम से जाना जाता है सी राज गुपलाचारी की बात करे तो सवतंत्र भारत के परफम भारतीय गवर्नर जिन्रल थे सी राज गुपलाचारी और सवतंत्र भारत के परफम सिर्फ गवर्नर पूछे तो कौन थे लौर्ड माउन्ट वेटन वर्तमान में भारत की नेती आयोक के उपाध्यक्ष कोन है चली आंसर बताईए नेती आयोक के स्थापना एक जन्वरी 2015 को क्या गया था योजना आयोक के अस्थान पर नेती आयोक का ध्यक्ष स्वयम परधानमंत्री होता है जो कि वर्तमान में स्री नरेंद्र मोदी है तो वर्तमान में उपाद्यक्ष कौन है तो सुमन कुमार बेरी वर्तमान में इसके उपाद्यक्ष है और इसके CO कौन है वर्तमान में तो B, B, R, सुब्रमन्यम वर्तमान में नितियायो के CO है आगे दिखिए यूक्रेयन में फसे भारतिय छात्रों को बाहर निकालने के लिए भारत सरकार के द्वारा कौन सा ओप्रेशन चलाया गया यह पुराना करेंट अफिर से तो इसका बता देते हैं ओप्रेशन गंगा को चलाया गया था ऐसे यह कोशन एकजाम के लिए इंपोर्टन रहे रहेगा क्योंकि यह जो घटना है 26 फरवरी 2022 की ही घटना है यह जैने 26 फरवरी 2022 को भारत सरकार द्वारा विदेश मंत्राले के सायोग से यूकरेन में फसे चात्रों और लोगों को बाहर निकालने के लिए ओप्रेशन गंगा चलाया गया था नर्मदा और ताप्ती के बीच कौन सा पहाड है तो इसके बीच सत्पुडा का पहाड है याद रखेगा किसका सत्पुडा अरावली की बात करें ये सबसे प्राचिंतम परवत स्रेनी है और ये अवसिष्ट परवत का उधारन है कैसा अवसिष्ट प्रवत का उधारन है हिमाले की बात करें तो हिमाले वलित प्रवत का उधारन है युद्ध का बाहय आकरमन के कारण की गई अपात काल की घोषना का संसद्वरा अनिवारित अनुमधन होना चाहिए तो ये होना चाहिए एक महिने में पहला option यहाँ पर सही है चीनी यात्री फायान ने भारत का भ्रह्मन किया था तो सात्यों चीनी यात्री फायान ने भ्रह्मन किया था चंदरगुप्त दूति के सासन काल में यहाँ पर C option में दिया हुआ है याद रखेगा और फायान की बात करें तो बहुत धर्म की ज्यान प्राप्ति के लिए भारत आया था तो चले साथियों आज के लिए इतना ही अब आप लोग कमेंट करके बताइए आपने आज के 30 कोशन में कितने कोशन के सई सी आंसर किये हैं और ये सभी कोशन एकजाम के लिए काफी ज्यादा इंपोर्टन्ट है तो फिर से इसे रिविजन जरूर कीजिए